नमस्कार दोस्तों, आज की नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं। मेरा नाम है रविंदर। दोस्तों आज की वीडियो मैं आपको बताऊंगा कि वीआईपी नंबर और रिटेलर भाइयों को सेल करने के लिए क्यों नहीं दिए जाते हैं। दोस्तों यदि आप एक एयरटेल के रिटेलर हैं या आप एक वी के रिटेलर हैं या दोस्तों आप एक बीएसएनएल के रिटेलर हैं तो आज का ये पूरा का पूरा वीडियो आपके लिए बेहद ज़्यादा खास और इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो दोस्तों चलिए वीडियो में बने रहें, अंत तक जरूर देखें। वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक करें, चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब करें। और दोस्तों यदि आपने अभी तक Telegram चैनल पर ज्वाइन नहीं किया है तो मेरी वीडियो को डिस्क्रिप्शन में जाएं, लिंक पर क्लिक करें और आप भी ज्वाइन हो जाएं मेरी Telegram की फैमिली में भी। तो दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया कि वीआईपी नंबर हम रिटेलर भाइयों को क्यों नहीं दिए जाते हैं, ऐसा क्या कारण है कि हमको वो थर्ड क्वालिटी के नंबर दिए जाते हैं? क्या हम हमारी शॉप पर ऐसे रिटे-, ऐसे कस्टमर नहीं आते हैं जिनको वीआईपी नंबर की आवश्यकता है? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ऐसा कुछ भी नहीं है कि रिटेलर भाई के पास ऐसे भी कस्टमर आ-, आते हैं जिनको वीआईपी नंबर की आवश्यकता होती है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर कंपनियाँ ऐसा क्यों करती हैं कि रिटेलर को यहाँ पर वीआईपी नंबर नहीं दिए जाते हैं? तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बताऊं कि यहाँ पर वीआईपी नंबर, अ, मान लीजिए आप यदि स्मार्ट कनेक्ट एप्लीकेशन के रिटेलर हैं तो आप चॉइस में जाकर नंबर सर्च कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर उनकी इतनी कॉस्ट होती है कि यहाँ पर रिटेलर उनको कस्टमर को देना नहीं चाहता है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर यदि उस नंबर को वो सर्च करता है, थोड़ा सा ये मान लीजिए यदि दो जोड़े आ जाते हैं, मान लीजिए डबल वन या डबल फाइव आ जाता है, तो यहाँ पर तुरंत ही उसका पाँच सौ रुपये यहाँ पर उसका प्राइस हो जाता है। ऐसी मान लीजिए बीएसएनएल के रिटेलर हैं, संचार आधार एप्लीकेशन में यदि आप वीआईपी नंबर सर्च करने के लिए जाओगे तो दोस्तों वहां पर भी आपको पाँच सौ हज़ार रुपये से कम के कोई भी नंबर देखने को नहीं मिलेंगे। तो दोस्तों यहां पर यदि एयरटेल के रिटेलर हैं तो दोस्तों एयरटेल में आप वीआईपी नंबर सर्च नहीं कर सकते। तो दोस्तों आप मैं आपको बताता हूं कि इसका कारण क्या है। दरअसल दोस्तों यहां पर टेलीकॉम कंपनी है, जैसे मान लीजिए एयरटेल कंपनी है या वी कंपनी है या दोस्तों आपकी बीएसएनएल कंपनी है, तो दोस्तों यहाँ पर इनमें दो कैटेगरी के नंबर चलाए जाते हैं, प्रीपेड सेवाएं और पोस्टपेड सेवाएं। तो दोस्तों यहाँ पर प्रीपेड सेवाएं सभी रिटेलर भाइयों को दी जाती हैं जिनमें सगली भसड़ उनके पास होती है। और दोस्तों बात करते हैं कि अब यहाँ पर एकदम वीआईपी वाले नंबर यहाँ पर पोस्टपेड में क्यों सेल किए जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर कंपनी अपना भारी मुनाफा कमाने के लिए इन वीआईपी नंबरों को पोस्टपेड में यहाँ पर इनको लॉन्च करती है। यदि किसी बंदे को वीआईपी नंबर लेना है तो उनको नज़दीक स्टोर जाना होगा और वहाँ पर जाकर जो है मान लीजिए पाँच हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार, लाख, डेढ़ लाख, दो लाख, पाँच लाख रुपए तक के नंबर वहाँ पर कंपनी इन, इन नंबरों को यहाँ पर सेल करती है। तो दोस्तों यहाँ पर रिटेलर के लिए इसलिए नहीं दिए जाते हैं कि यहाँ पर रिटेलर जो है अगर उनको दिए जाते हैं तो यहाँ पर पोस्टपेड जो उनकी सेवाएं हैं वो ठप हो जाएंगी, क्योंकि दोस्तों रिटेलर जो है इन सर्विसों को जितनी भी सिम कार्ड को यहाँ पर सेल करेंगे सभी को प्रीपेड में सेल करेंगे। यदि दोस्तों ये वीआईपी नंबर उतने दामों में रिटेलर को दे दिए जाएं तो रिटेलर, मैं आपको बताऊं कि रिटेलर यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा नंबर सेल कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर सर्विस सेंटर भी रहने ज़रूरी है, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों जो काम रिटेलर के पास नहीं होता है वो नज़दीकी सेंटर पर जाके हो जाता है। और दोस्तों वहाँ पर किराया भाड़ा सब कुछ देखते हुए कंपनी जो है उनका सभी का जो पूरा खर्चा आता है वो सब वीआईपी नंबरों से निकाला जाता है। कंपनी के लिए सभी नंबर सेम होते हैं, ये इतनी कॉस्ट उस उन यानी कि नॉर्मल नंबर बनाने में भी इतना खर्चा आता है और वीआईपी नंबर बनाने में भी इतना खर्चा आता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर वीआईपी नंबर को यहाँ पर सेल करने के लिए उनको ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा कमाया जाता है, इसलिए दोस्तों यहाँ पर ये रिटेलर को नहीं दिए जाती हैं, क्योंकि दोस्तों यदि वीआईपी नंबर रिटेलर से सेल करवाए गए तो उनके सर्विस सेंटरों पर कोई झांकने को नहीं जाएगा। तो दोस्तों आप समझ गए होंगे कि वीआईपी नंबर रिटेलर को सेल करने के लिए क्यों नहीं दिए जाते हैं। दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दे, चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब करें। मैं लेता हूं इजाजत, मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।